हेलो बच्चों, यूनियो क्योंकि मॉलस्कन है एक और सॉफ्ट बॉडी के कारण अपने शरीर के चारों तरफ कवच का निर्माण करते हैं और यह कवच शेल कैल्शियम कार्बोनेट का बना रहता है। इसकी संरचना क्या होती है, परा संरचना, इसका अध्ययन हम आज करेंगे। अगर यूनियो शेल का सेक्शन लिया जाए तो उसमें मुख्य रूप से तीन लेयर्स दिखने दिख, दिखाई देती हैं, स्पष्ट होती हैं, जो कि बाह्यतम होती है पेरीऑस्ट्रेकम। पेरी का अर्थ होता है चारों ओर, अर्थात बाह्य गहरे भूरे रंग की काचाभ श्रृंगीय, श्रृंगीय का मतलब जो कि इजीली ब्रिटल और टूट जाती है, भंगूर होती है और यह मुख्य रूप से प्रोटेक्टिव लेयर होती है जो कि कॉन्चियोलिन की बनी होती है। कॉन्चियोलिन एक ऑर्गेनिक सब्सटेंस होता है जो कि हॉर्नी या ब्रिटल भंगूर ऑर्गेनिक सब्सटेंस होता है, उसकी बनी होती है। पेरियोस्ट्रम के पश्चात में प्रिज्मेटिक लेयर आती है। प्रिज्मेटिक लेयर मध्य लेयर होती है और अपेक्षाकृत अधिक मोटी होती है और इसमें कैल्शियम कार्बोनेट के क्रिस्टल्स जो होते हैं वह कॉन्चियोलिन से प्रिज्म के रूप में पृथक रहते हैं तथा सबसे आंतरिक जो लेयर होती है जिसे नेक्रियस लेयर अथवा मदर ऑफ पर्ल कहा जाता है। इसे मदर ऑफ पर्ल इसलिए कहा जाता है कि जितने भी बाइवेल्व होते हैं यूनियो के समान अन्य बाइवेल्व, उनमें जो पर्ल फॉर्मेशन होती है मुख्य रूप से इसी लेयर के द्वारा होती है, इसलिए इस आंतरिक लेयर को नेक्रियस अथवा मदर ऑफ पर्ल कहा जाता है। और ये इसमें मध्य लेयर की अपेक्षा कॉन्चोलिन और कैल्शियम कार्बोनेट एक ऑल्टरनेट, एक के बाद एक क्रम के रूप में उपस्थित होती हैं। तो इस प्रकार से अगर सेक्शन देखा जाए तो तीन लेयर्स हमें दिखाई देते हैं, तीन स्तर होते हैं। आने वाले चित्र में भी आपको स्पष्ट हो जाएगा, पेरियोस्ट्रेकम, प्रिज्मेटिक और नेक्रियस लेयर। और मुख्य रूप से इनमें कॉन्चोलिन और कैल्शियम कार्बोनेट पदार्थ उपस्थित होते हैं, जैसे कि यह चित्र स्पष्ट कर रहा है। यहाँ पर बाह्यतम पेरियोस्ट्रेकम, प्रिज्मेटिक जिसमें कि कॉन्चुलिन और कैल्शियम कार्बोनेट उपस्थित हैं और नेक्रियस ऑल्टरनेट रूप में कॉन्चुलिन और कैल्शियम कार्बोनेट उपस्थित रहती हैं। नेक्रियस लेयर जो होती हैं उसमें विशिष्ट नेकर सिक्रेटिंग सेल्स होती हैं या मेंटल की जो कोशिकाएं होती हैं जिनसे कि इन स्तरों का स्त्रवण होता है। अब जो हिंज लिगामेंट होते हैं, जहाँ पर कि दोनों वेल्व आपस में जुड़े रहते हैं या जो जंक्शन पॉइंट होता है, वहाँ पर जो कॉन्चुलिन उपस्थित होता है वह अनकैल्सिफाइड होता है, अर्थात कैल्शियम कार्बोनेट अनुपस्थित होता है। कैल्शियम कार्बोनेट जो है रिजर्व कैल्शियम कार्बोनेट, वह shell की आंतरिक जो दो परतें होती हैं उनमें उपस्थित होता है और कुछ कैल्शियम कार्बोनेट डाइजेस्टिव ग्लैंड्स में की कोशिकाओं में भी उपस्थित रहता है। नेक्रियस लेयर या मदर ऑफ पर्ल लेयर जो होती है वह अम्बो, जब हमने योनियों की बाह्य संरचना पढ़ी थी तो जो उभार होता है कवच का, उनके ऊपर का जो उभार गोलाई दिए वाला भाग होता है अम्बो कहा जाता है, वहाँ पर यह मदर ऑफ पर्ल थिकेस्ट होती है, सर्वाधिक मोटाई की होती है और जो किनारे होते हैं shell के उस साइड में यह सबसे अधिक पतली होती है और इनका उपयोग सामान्यतः बटन बनाने में किया जाता है। पेरियोस्ट्रिकम जो लेयर है उसका स्त्रवण मेंटल की जो बाह्य पाली होती है उनके द्वारा किया जाता है बाह्यतम स्तर का, लेकिन मध्य और आंतरिक स्तर जो होते हैं प्रिज्मेटिक और नेक्रियस लेयर, इनका स्त्रवण मेंटल की बाह्य किनारों के अपेक्षा आंतरिक संपूर्ण सरफेस से किया जाता है। अतः जो नेक्रियस लेयर होती है वह सर्वाधिक मोटाई की होती है। तो इस प्रकार संरचना में हमने देखा कि shell में तीन मुख्य स्तर उपस्थित होते हैं और कॉन्चुलिन और कैल्शियम कार्बोनेट की विशिष्ट अरेंजमेंट इसमें पाई जाती है। इसी के साथ एक नेक्स्ट टॉपिक भी हम अभी करते हैं जिसमें कि किस प्रकार से यूनियो गमन करता है, अर्थात locomotion ऑफ यूनियो। तो जब हमने बाह्य संरचना का अध्ययन किया था यूनियो का, उस की कवच पाया जाता है और कवच के अंदर जो प्राणी या यूनियो होता है उसकी संरचना या संपूर्ण देह इस प्रकार से दिखाई देती है कि यह कवच के अंदर की ओर प्राणी उपस्थित है। मुख्य रूप से जो मेंटल कवरिंग है उसको हटाने पर यह एक मस्कुलर फुट होता है। फुट के ऊपर आहार नाल और ये जो बाह्य पारदर्शी संरचना होती है ये गिल्स होती हैं। मेंटल कैविटी को हटाकर हम आंतरिक संरचनाएं देख सकते हैं और ये वॉल्व के अडक्टर मसल्स के साइड्स होती हैं, पश्च अडक्टर मसल्स और अग्र अडक्टर मसल्स होती हैं, जहाँ पर कि दोनों वॉल्व आपस में जुड़े रहते हैं इस प्रकार से। तो किस प्रकार से यूनियो गति करता है? यूनियो में गति करने के लिए जैसे अभी संरचना में दिखाया कि मांसल फुट उपस्थित होता है और यह मांसल फुट या जो पाद होता है हल के समान इसका उपयोग करके यूनियो गति करता है, गमन करता है। गमन के समय यूनियो अपने इस फुट को बाहर की ओर धकेल देता है दोनों वॉल्व्स के बीच में से, और यह मड या जो तल होता है जल स्रोत का, उसमें हल की समान रेंग कर गति करता है। एंकर के उस गमन के समय जो फुट होता है, मांसल फुट, जो सॉफ्ट फुट होता है, उसमें ब्लड सर्कुलेशन के बढ़ जाने के कारण यह फूल जाता है और एक एंकर या कांटे के रूप में काम, हुक के रूप में काम में आता है और कीचड़ में या तल में धंस कर यह उसको हुक के समान सपोर्ट प्रदान करता है और फिर रिट्रैक्टर मसल्स के संकुचन के कारण संपूर्ण देह को आगे की ओर खींच लिया जाता है। अतः जब भी गमन होता है, सर्वप्रथम जो ब्लड सर्कुलेशन होता है वह फुट में उपस्थित अनेक साइनसेस या कोटरों में भर जाता है, जिसके परिणाम स्वरूप यह एक मजबूत हुक के समान संरचना के रूप में कार्य करता है। और एक इंच या उससे कुछ अधिक गति करने के पश्चात में पुनः ब्लड सर्कुलेशन विड्रॉ कर लिया जाता है और जो ग्रिप होती है, जकड़ होती है फुट की, वह हट जाती है और पुनः यह प्रोसेस रिपीट की जाती है। इस प्रकार से जो मस्कुलर फुट है वह गमन में सहायक होता है। नेक्स्ट टॉपिक में हम बच्चों आगे के सिस्टम्स, अन्य सिस्टम्स का अध्ययन करेंगे। इन दो टॉपिक्स को आप अच्छे से पढ़ लेना, अपने नोट्स बना लेना। Thank you and have a nice time.